Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया हैं, खुश हैं और हेल्दी हैं। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ ये वाले वेलवेट सूट की दुपट्टे की वीडियो शेयर की थी और मैंने आपको बताया था कि फाइव मीटर फैब्रिक में से मैंने दुपट्टा निकाला था टू मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा, थ्री इंचेस ज़्यादा। तो ये जो साइड का पोर्शन बचा था, तो आज हम इसकी जो है ट्राउज़र बनाएंगे, ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग करेंगे। तो ये जो पोर्शन हमारा बचा था इसमें से हम फ्रंट के पोर्शन निकालेंगे। हमारी ट्राउज़र जो है उसका फ्रंट पोर्शन इसमें से निकल जाएगा। मैंने उसी को मेजर करते हुए इसकी कटिंग की थी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो इसकी जो किनारी है ये बहुत ही खिंच रही है, तो हमें इसको पहले निकालना है। तो पहले ये निकाल लेती हूँ, फिर हम स्टार्ट करेंगे। फ्रेंड्स, इसकी ये किनारी मैंने निकाल ली है, तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम इसमें मार्किंग करेंगे। सबसे पहले हम ऊपर से टू इंचेस फोल्ड करने का मार्क कर लेंगे। नेफा जो फोल्ड करते हैं हमारा, इसमें हमारी जो इलास्टिक लगेगी उसके लिए, और इसको हम स्ट्रेट कर लेंगे।
अब यहाँ से हम विड्थ मार्किंग करेंगे ऊपर कमर की, तो जिसके लिए हमें चाहिए हिप मेजरमेंट और उसका फोर्थ पार्ट लेंगे, जिसको कि आया नाइन इंचेस। नाइन इंचेस में हम वन ऐड करेंगे। वन ऐड करने पर ये हमारा फिटिंग वाला ट्राउज़र बनेगा, और अगर आपको लूज़ पहनना है तो आप टू इंचेस ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ नीचे भी हम यही मार्क कर लेंगे, नाइन प्लस वन टेन हो गया, और यहाँ से हम इस लाइन को स्ट्रेट कर देंगे। अब क्राउच के लिए हम ये वाली लाइन से नीचे मार्क करेंगे लेंथ के लिए, ऊपर से नहीं लेना है, जहाँ से बेल्ट का मार्क किया है वहाँ से लेना है। तो यहाँ पर भी हिप मेजरमेंट का फोर्थ पार्ट लेंगे हम और उसमें प्लस कर देंगे टू इंचेस, अगर आप नॉर्मली पहनते हैं, बेली बटन तक पहनते हैं तो। और अगर आप ऊपर से थोड़ा हाई पहनते हैं तो आप इसमें थ्री इंचेस ऐड करिए। जितना भी हाई आप पहनना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें ऐड कर सकते हैं मार्जिन। अब इस मैं जो है थ्री इंचेस ऐड कर रही हूँ, तो नाइन प्लस थ्री मैं ट्वेल्व इंचेस पर यहाँ एक मार्क लगा लूँगी। उसके बाद हम यहाँ पर क्राउच की विड्थ को हम एक्सटेंड करेंगे two and half inches. Two and half inches ले रहे हैं। हमारी जो हिप मेजरमेंट है वो थर्टी सिक्स इंचेस है। थर्टी सिक्स इंचेस के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर two point five inches extend करेंगे और यहाँ से राउंड दे देंगे। यहाँ कॉर्नर से हमने कब तकरीबन वन इंचेस ऊपर की तरफ या सवा इंच ऊपर हमने इसको मार्क करना है गोलाई के लिए। अब यहाँ पर भी हम जो है मार्क कर लेंगे सेम ट्वेल्व इंचेस और इसको स्ट्रेट कर देंगे लाइन को। अब इस लाइन को जो हमने मार्क किया है इसका हाफ लेंगे ऐसे और यहाँ पे हम मार्क कर लेंगे जितना भी आया है। अब इसको मेजर करेंगे, ये हमारा six point two five inches आया है और इसको हम नीचे तक मार्क कर लेंगे।
इस सेंटर को। और इससे हम लेंथ लेंगे। इसके लिए हम पहले लेंथ जो है हमारी थर्टी फोर इंचेस है, टू ऐड करेंगे फोल्डिंग का तो हमारा आ गया थर्टी सिक्स। तो एक थर्टी फोर पर मार्क और एक थर्टी सिक्स पर मार्क फोल्डिंग का। तो इसे हम मार्क्स को मिला लेंगे, लाइन जो है हम ड्रॉ कर लेंगे, दोनों ही मार्जिन वाली भी और हमारी स्टिचिंग वाली भी यहाँ से फोल्ड होगा। अब जो है हम इसको जो सेंटर मार्क किए थे हमने, इस पूरे सेंटर को हम पूरी लाइन ड्रॉ कर लेंगे, जो भी हमने डॉट डॉट्स लगाए हैं ना, तो इनको हम मार्क कर लेंगे। अब हमने नी विड्थ हमने लगानी है यहाँ पे, तो हम ये ऊपर से लेंगे जहाँ से बेल्ट फोल्ड होनी है। तो आप जहाँ भी पहनते हैं वहाँ से अपना नी मार्क जो है वो मेजर कर सकते हैं। मेरा ये ट्वेंटी इंचेस पे आ रहा है, तो ट्वेंटी इंचेस पे मार्क करके मैंने इसको लाइन को स्ट्रेट कर दिया है। अब हमारा जो नी है वो सेवनटीन इंचेस है, तो उसको हाफ किया, आ गया हमारा eight point five. Eight point five के लिए भी हम फोल्ड करेंगे। जो हमारा सेंटर मार्क आएगा उसको सेंटर वाली लाइन पर रखते हुए हम मार्क लगा लेंगे दोनों साइड इस तरह से। अब हमने क्या करना है, नीचे मोरी का मार्क भी लगाना है। मोरी सेवन इंचेस है, हाफ लिया, थ्री पॉइंट फाइव को सेंटर लाइन पे रखा और दोनों साइड मार्क कर लिया है ऐसे सेवन इंचेस। अब हमने क्या करना है, ये वाले मार्क्स ऊपर तक मिलाने हैं, यहाँ से ये वाला मार्क इधर और इधर से ये वाला मार्क। अब इसको क्या कर सकते हैं आप, फ्री हैंड भी मिला सकते हैं इन मार्क्स को, ऐसे डॉट डॉट करके आप इस तरीके से मिलाइए और ऊपर जाके थोड़ा सा कर्व देते हुए उस कॉर्नर एज तक मिला लीजिए। या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप इस शेपर स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे रखेंगे और अगर आप देखें निशान को तो वो बिल्कुल सेम ही आ रहे हैं जो मैंने अभी डॉट डॉट करके लगाए हैं। ये देखिए आ गया। उस तरफ हमने पलट कर लगाना है और ऊपर कॉर्नर से हल्का सा हाफ इंच ऊपर करते हुए स्केल रख लेंगे और इसको हम मार्क कर लेंगे और हमारे मार्क्स बिल्कुल स्केल के अकॉर्डिंग ही देखिए आ रहे हैं। ऊपर हमने हाफ इंच इसलिए रखा है कि कॉर्नर निकल जाता है, बिल्कुल वो बाहर अच्छा नहीं लगता है। हमारी मार्किंग हो गई है, इन्हीं मार्क्स पर हमने जो है इसको कट कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए कटिंग हो चुकी है हमारी। तो जैसे जैसे मार्क्स लगाए थे उसके अकॉर्डिंग हमने कटिंग कर ली है। अब जो है ऊपर से हमने इसको फोल्ड किया था तो वो भी हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ से ये अभी जॉइंट है तो ये भी हम दो पीसेस में कर लेंगे, अलग कर लेंगे। इसी के अकॉर्डिंग हमने बैक पोर्शन की भी कटिंग करनी है। तो ये मैंने फोल्ड करके रख लिया है फैब्रिक को डबल फोल्ड, ये देखिए इस तरीके से इस तरफ। और ये मैंने ऐसे किया है कि ढाई इंच एक्स्ट्रा ले लिया है फ्रंट वाले से। ये देखिए इसको हम बैक फ्रंट पोर्शन को बैक पोर्शन पे ऐसे रख लेंगे और ऊपर से हमने इसको टू इंचेस बढ़ाकर रखना है, यानी बैक पोर्शन बढ़ाना है और फ्रंट पोर्शन को दो इंच नीचे रखना है। इस तरह से हम इसको एडजस्ट करके इस तरफ से मिलाते हुए इस तरफ से भी मिला के रख लेंगे और मार्क देख लेंगे, चेक कर लेंगे कि ये हमारा हाफ इंच six point two five है कि नहीं है। उसी तरीके से एडजस्ट करके हम इसको रख लेंगे। अब जो है हमारा इस तरफ तो कोई चेंज नहीं होगा, तो एज it is यहाँ मार्क कर लीजिए आप यहाँ से।
और इस तरफ से हमारे चेंजेस होने हैं सारे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमने टू एंड हाफ इंच लिया था, टू एंड हाफ इंच ही हम यहाँ से एक्स्ट्रा इसको बढ़ा देंगे आगे की तरफ। और ऊपर भी हम 2.5 इंच लेंगे एक्स्ट्रा आगे बढ़ाएंगे और इस मार्क को हम ये कॉर्नर वाले फ्रंट वाले जो है उसके कॉर्नर के साथ मिला देंगे ऐसे। इसको मिलाने के बाद ये जो कॉर्नर आ गया यहाँ से हम गोलाई दे देंगे हमारे आसन की या क्राउच की। ये हो गया। अब जो है इस तरफ से हमने बढ़ाना है, इस तरफ से हमने टू टू इंच बढ़ाते हुए इस तरह से ऊपर तक मार्क लगा लेने हैं। और ये जो मार्क लगाए हैं इसको आप डायरेक्ट कर लीजिए, मार्क मिला लीजिए या फिर शेपर स्केल से ऐसे मिला लीजिए। देखिए हमारे जितने भी डॉट डॉट मार्क्स थे बिल्कुल शेपर स्केल के अकॉर्डिंग ही आए हैं। अब इधर चेंज हो गया, दूसरा चेंज ऊपर आएगा, टू इंचेस एक्स्ट्रा रखा था हमने, तो ये फ्रंट वाला जो है वन इंच डाउन जाएगा कॉर्नर से, जो बाहर की साइड है वहाँ से ऐसे मिलाएंगे हम। और दूसरा बैक पोर्शन जो है ऊपर हमने एक्सटेंड किया था टू इंचेस, इसको जो है ऐसे मिलाएंगे। और जो बाहर का कॉर्नर है वो तो सेम रहेंगे फ्रंट और बैक के, और ये जो आसन की साइड है ये चेंज होएगा, ऐसे ऊपर जाएगा, ऐसे ये नीचे ये ऊपर, और ये कॉर्नर सेम रहेंगे बैक और फ्रंट चारों पर ले। अब ये देखिए कटिंग कर ली है हमने, इसकी बैक पोर्शन की कटिंग हो गई है। ये फ्रंट का जो डाउन है हमारा वन इंच, इसको भी कट कर लेंगे। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे जो कि बहुत ही सिंपल है। एज it is जैसे आपने कट दो दो पल्ले कट किए हैं उन्हें अलग करिए, ऐसे यहाँ सिलाई लगा दीजिए, बैक पोर्शन की यहाँ सिलाई लगा दीजिए सबसे पहले आप आसन की। अब आसन की देखिए स्टिचिंग हो गई है, बैक की भी और फ्रंट की भी हो गई है ये वाली। अब हमने साइड की सिलाई लगानी है इसकी। ये वाला जो पोर्शन है इस कॉर्नर को इस कॉर्नर से मिलाते हुए ऐसे पूरा नीचे तक हम एडजस्ट करेंगे। और इसमें आपने ध्यान रखना है वेलवेट कहीं भी आप जब फ्रंट पोर्शन को फेस करते रखेंगे तो आपस में चिपक जाते हैं, तो ध्यान से आप पिनअप कर लीजिए चाहे आप, तो उस फिर आप इसमें स्टिच कर लीजिए। अब ये देखिए स्टिचिंग कर ली है मैंने, एक साइड ये हो गया, दूसरी साइड ये हमारी स्टिचिंग हो गई है, ये देखिए इस तरफ। अब हम क्या करेंगे कि इसका नेफा फोल्ड करेंगे जिसमें हमने इलास्टिक लगानी है। उसके लिए हमने टू इंचेस लिया था तो टू टू इंचेस चारों तरफ गोलाई में मार्क करेंगे, फिर हम इसको फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए मैंने मार्क कर लिया है दो दो इंच सारे में। और ये मैंने ले ली है इलास्टिक जो कि मैंने थर्टी फोर वेस्ट के लिए थ्री इंच माइनस करके थर्टी वन इंच ले ली है। अब हम इसको ओवरलैप रख के यहाँ पे पहले तो सिक्योर कर लेंगे सिलाइयाँ लगा के, फिर हम ऐसे रखेंगे टू इंच पर मार्क कर जो है ना हमारा वहाँ रखेंगे अंदर, और यहाँ से हाफ इंच फोल्ड करते हुए एज पूरे में सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है, सेंटर में भी स्टिच लगा लिया है ताकि हमारी इलास्टिक इधर उधर ना मुड़े।
अब हमने इसका पोंचा तैयार करना है या मोरी जिसको कहते हैं, उसके लिए हमने जो भी मार्क लगाया था, आपने एक इंच दो इंच जो भी लगाया हो, फोल्ड करते हुए हमने स्टिच लगा लेना है। अभी देखिए मैंने स्टिच लगा लिया है। अब मैं इसको थोड़ा डिज़ाइनर बनाने के लिए मोरी को इस पर लेस लगाऊंगी। तो ये सीक्वेंस लेस मैंने ली थी जो मैंने इसके दुपट्टे पर भी लगाई है। सेम एक मैं इसकी लाइन नीचे दूंगी, फिर टू इंच का गैप दे के ऊपर भी एक मैं और इसकी लाइन दूंगी। इस तरह से मैं दो लाइनों में इसको लगाऊंगी। तो इसको मैं स्टिच कर लेती हूँ, फिर आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने स्टिच कर लिया है, दोनों को ऊपर नीचे स्टिच हो गया है। अब मैंने इसके सेंटर में ना बीड्स लगाने हैं ये वाले, जिसके लिए मैंने टू टू इंच के गैप पर मार्क लगा लिए हैं। एक तरफ टू टू इंच का मार्क लगाया, ऊपर की साइड फिर इन दोनों के बीच में मार्क लगाना है। ठीक है जी, ऐसे लगा के ये देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ ना, इस तरह से मैं इस पे बीड्स को लगा लूँगी। और ये बीड्स आप जो है फैब्रिक ग्लू से भी लगा सकते हैं या फिर इसमें होल है, इसको आप सुई धागे से भी लगा सकते हैं। अब ये देखिए हमारे रेडी हो गए हैं पोंछे। ये देखिए बैक साइड से मैंने सुई धागे से लगाया है इनको बीड्स को। तो ये हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम इसकी सेंटर की स्टिच लगाएंगे फिटिंग की। तो ऐसे एडजस्ट करेंगे और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए पूरे में ऐसे हम इसको स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए स्टिचिंग हो गई है हमारी। अब स्टिचिंग करते टाइम आपने क्या ध्यान देना है कि जब आप ऐसे कोई भी लेस लगाते हैं, आप स्टिचिंग में आपकी ये देखिए बिल्कुल पता नहीं लगना चाहिए, कभी ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, एकदम बराबर आनी चाहिए। ये देखिए बिल्कुल नहीं पता चल रहा ना, ऊपर नीचे नहीं है, बिल्कुल सेम आई है मिलते हुए फ्रंट की साइड बैक साइड से। ऐसे आपने ध्यान रखना है। अब ये हमारी रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी और वीडियोस के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके सूट की स्टिचिंग करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.